हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल jwithstudy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक भारत के 2020 के और विश्व के साथ में जितने भी महत्वपूर्ण तूफान आए हैं या चक्रवात आए हैं उन सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो पर बने रहिए और साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और साथ में अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस प्रकार के महत्वपूर्ण टॉपिक्स की जानकारी मिल सके। तो चलिए चर्चा करते हैं इस टॉपिक से क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं, हमारे एग्जाम के लिए क्या-क्या महत्वपूर्ण फैक्ट हैं। यहाँ पर 2020-21 के समस्त तूफान हमारे सामने हैं। तो पहला और सबसे महत्वपूर्ण तूफान जो है यास तूफान है, जो अभी हाल ही में आया था। तो यास तूफान से प्रश्न बन सकता है कि यास तूफान का जो है नामकरण किसने किया था, तो नामकरण जो इसका किया था ओमान द्वारा किया गया था। बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए। यास तूफान का नामकरण ओमान द्वारा किया गया था और यह तूफान जो है बंगाल की खाड़ी से उठा था। बंगाल की खाड़ी से यानी कि बंगाल की खाड़ी से सीमावर्ती जितने भी राज्य हैं जैसे कि पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय वाले, है ना, उसके बाद बांग्लादेश वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर ये थोड़ा प्रभावकारी रहा था। इसकी तीव्रता है जो मई 2020 में एक तूफान आया था एम्फान तूफान, उसके बराबर इसकी तीव्रता हो सकती है। 19 मई 2020 को तूफान आया था और इससे प्रभावित जो राज्य हैं हम देख सकते हैं यहाँ पर बंगाल, ओडिशा, मेघालय और बंगाल की खाड़ी के तटीय राज्य जितने भी हैं इससे प्रभावित हो सकते हैं। तो ये सारे फैक्ट हैं जो यास तूफान से रिलेटेड है, जरूर याद रखिए। अगला तूफान इससे पहले अभी थोड़े टाइम पहले आया था ताउते तूफान। तो ताउते जो तूफान है इसकी उत्पत्ति अरब सागर से मानी जाती है। इसकी जो उत्पत्ति हुई अरब सागर से हुई। इसका भी जो नामकरण है इंपॉर्टेंट है। इसका नामकरण जो रखा था म्यांमार ने रखा था। तो याद रखिए इसका जो नामकरण है एक विश्व के जो कुछ देशों के है हिंद महासागर में जो रिलेटेड देश है उनका एक समूह है जो प्रत्येक क्रम के बाद नाम रखते हैं किसी भी तूफान या चक्रवात का। तो याद रखिए इसका जो ताउते तूफान का रखा था म्यांमार ने रखा था और ओमान द्वारा यास तूफान का नामकरण रखा गया था। और हमारे भारत में इससे प्रभावित जो राज्य है वो है गुजरात, महाराष्ट्र, केरल, ये प्रमुख राज्य है। साथ में राजस्थान का भी कुछ हिस्सा इससे प्रभावित हुआ था, तो याद रखिए। और इसकी जो रफ्तार थी, इसकी रफ्तार थी 140 किलोमीटर से 175 किलोमीटर के मध्य, तो प्रति घंटे इतने किलोमीटर ये जो है अपनी रफ्तार से चल रहा था। तो याद रखिए ये दोनों इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट अभी हाल ही में आए थे। उसके बाद अगला जो है हाइसेन तूफान, ये जापान में आया था। प्रश्न पूछ सकते हैं कि हाइसेन तूफान कहाँ पर आया था, तो जापान में आया था। मयस्क तूफान, मयस्क नाम का तूफान भी एक जापान में आया था। तो याद रखिए जापान अयस्क, जापान मयस्क जो तूफान है वो जापान में आया था। उसके बाद एक तूफान आया था गोनी, तो गोनी तूफान जो आया था ये फिलीपींस में आया था और साथ में फिलीपींस में एक और तूफान आया था तूफान वामको। तो ये दोनों, एक तो गोनी तूफान और एक वामको तूफान, ये जो दोनों तूफान है ये आए थे फिलीपींस और जापान में। अगला जो तूफान है तूफान लोटा, तो लोटा नाम का जो तूफान है ये निकारागुआ और होंडुरास में आया था। याद रखिए यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है कि जो है लोटा तूफान का संबंध किन किन देशों से या किन किन क्षेत्रों से है, तो निकारागुआ और होंडुरास से। साथ में होंडुरास और निकारागुआ में एक और तूफान आया था तूफान एटा।
तो याद रखिए यहाँ पर दो दो तूफान आ रहे हैं प्रमुख रूप से, तो यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। अगला जो है निवार तूफान, ये भारत में आया था निवार तूफान, और भारत के तमिलनाडु और पुडुचेरी वाले क्षेत्र को, पांडिचेरी वाले क्षेत्र को इन्होंने प्रभावित किया था। 2020 में तूफान आया था। तो तूफान निवार जो है ये तमिलनाडु और पांडिचेरी, और अगर देश पूछ ले तो अपना भारत देश। अगला जो तूफान है वो आएगा बुरेवी तूफान, बुरेवी तूफान। तो बुरेवी तूफान भी जो आया था वो आया था तमिलनाडु में, तो जरूरी इसको याद रखिए, बुरेवी तूफान जो है तमिलनाडु में आया था, है ना। अगला तूफान है तूफान टाइने, ये मेडागास्कर द्वीप पर आया था। मेडागास्कर इससे प्रमुख रूप से प्रभावित था, अफ्रीका के नीचे जो मेडागास्कर द्वीप स्थित है, तो याद रखिए आप लोग मेडागास्कर में आया था टाइने, है ना। अगला है निसर्ग तूफान, बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट तूफान है निसर्ग तूफान। तो निसर्ग तूफान जो है इसकी उत्पत्ति जो हुई थी अरब सागर में हुई थी, अरब सागर भारत के क्षेत्र में, और इससे जो प्रभावित राज्य हुए थे महाराष्ट्र और गुजरात दोनों मुख्य रूप से इससे प्रभावित हुए थे। और निसर्ग का जो नामकरण दिया था वो दिया था बांग्लादेश द्वारा, तो याद रखिए निसर्ग का बांग्लादेश द्वारा, यास तूफान का ओमान द्वारा, और जो अभी ताउते तूफान आया था इसका जो दिया गया म्यांमार द्वारा। तो ये तीन जरूर याद रखिए आप। उसके बाद अम्फान तूफान जो मैंने आपको बताया था कि उसकी तीव्रता जो है अम्फान तूफान के लगभग हो सकती है। तो जो अम्फान तूफान है, अम्फान तूफान की उत्पत्ति बंगाल की खाड़ी से मानी जाती है, और ये जो है उड़ीसा और पश्चिम बंगाल को इसने प्रभावित किया था, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल को इसने प्रभावित किया था, और इसका जो नामकरण किया था वो किया था थाईलैंड ने। तो याद रखिए अम्फान तूफान उत्पत्ति बंगाल की खाड़ी, उड़ीसा व पश्चिम बंगाल इससे प्रभावित हुए और थाईलैंड ने इसका नामकरण करा था। अगला तूफान है बुलबुल तूफान। तो बुलबुल जो तूफान है ये 2019 के अंत में आया था, और इसका जो नामकरण किया था वो किया था पाकिस्तान द्वारा। पाकिस्तान ने बुलबुल तूफान का नामकरण किया था और उत्पत्ति इसकी बंगाल की खाड़ी में हुई थी। तो ये प्रमुख कुछ तूफान है हमारे सामने जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो आप इन तूफान को ज़रूर याद करिए, अपने नोट्स में नोट कर लीजिए ताकि आगामी एग्जामों की हमारी तैयारी और बेहतर हो सके। और इसी प्रकार के वीडियो के लिए आप चैनल पर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले महत्वपूर्ण तथ्यों के साथ। जय हिंद, जय भारत।